यहाँ से देखो कि एक electron revolving in a circular orbit, obviously देखो अगर एक electron है circular orbit में घूम रहा है, घूमता ही है, तो चलो एक electron है वो सर्कल में घूम रहा है इस टाइप से, और इस सर्कल का सेंटर कुछ ओ ले लेता हूँ, radius are ले लेता हूँ, small r, makes n rotation per second. N rotation per second का क्या मतलब होता है बच्चों? फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जो है n है, number of rotation per second frequency कहलाती है। तो magnetic field produce at the centre. अब अगर electron चक्कर लगा रहा है, हम सबको पता है कि electron एक चार्ज पार्टिकल है, और अगर सेंटर पर इसके अकेला electron है, चार्ज पार्टिकल है, तो इसके सेंटर पर are distance पर magnetic field कितना होता है? तो magnetic field जो होती है किसी चार्ज पार्टिकल की घूमने की वजह से इसके ऑर्बिट में जो करंट बनेगा, magnetic field इस ऑर्बिट में जो करंट बनेगा, वैसे चार्ज पार्टिकल भी magnetic field बनाता है, उसका एक इक्वेशन है। बट ये इसके रोटेशन की वजह से जो चार्ज पार्टिकल रोटेट कर रहा है, तो ऑर्बिट में जो करंट बनेगा, वो जो करंट है वो यहाँ से magnetic field कितनी बनाएगी, उस एक्चुअली उसकी कैलकुलेशन ये है। ऐसा नहीं कि moving charge particle magnetic field नहीं बनाता, मूविंग चार्ज पार्टिकल भी magnetic field बनाता है, पर उसका फार्मूला अलग है। तो यहाँ ये जो electron चक्कर लगा रहा है उसकी वजह से जो ऑर्बिट में करंट बनेगा आई, वो यहाँ कितनी magnetic field बनाएगा, तो वो म्यू नॉट I और 2R होता है, यही तो होता है। मतलब करंट को अगर मैं निकाल लूँ, वैसे तो बहुत सारे बच्चों को याद है करंट क्या होता है, electron या चार्ज पार्टिकल सर्कल में लगाता है, चक्कर लगाता है, तो उसकी वजह से जो करंट बनता है चार्ज की वैल्यू और फ्रीक्वेंसी के मल्टीप्लीकेशन के इक्वल होता है। अगर जिसको याद नहीं है वो डिराइव कर लेगा। तो करंट is equal to होता है rate of flow of charge Q by T। तो यहाँ पे Q और T time period, तो चार्ज E हो जाएगा, टाइम पीरियड T हो जाएगा, और 1 अपॉन टाइम पीरियड फ्रीक्वेंसी होता है, तो यहाँ से मुझे करंट की वैल्यू आ जाएगी। इसको याद कर लो, बहुत बार physics में आएगा यार, neet में अगर मॉडर्न physics पढ़ोगे तो हमेशा आएगा, तो इधर भी आ गया, मॉडर्न physics में भी आएगा कि इस फार्मूले को रट लो। तो यहाँ से जो है म्यू नॉट 2R और फ्रीक्वेंसी और चार्ज के मल्टीप्लीकेशन से इतनी magnetic field बनेगी। तो देख लो यहाँ से कौन फ्रीक्वेंसी की वैल्यू n दिया हुआ था n के टर्म में, तो हमारा बी ऑप्शन इसका मैच कर रहा है, फ्रीक्वेंसी n के टर्म में दिया था।